Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा मैं आज आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ उन बच्चों के लिए जिन्होंने कल Quiz किया था और लेकिन किसी के साथ कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो गई या पता नहीं क्या हुआ, इसीलिए मैं ये लेकर आई हूँ आज वीडियो, ताकि उनको थोड़ा सा दिलासा दे सकूँ और उनको थोड़ी सी निराशा है जो उसको ख़त्म करने में मैं कुछ मदद कर सकूँ उनकी। क्योंकि बेटा कुछ बच्चे थे जो, क्योंकि एक तो वो लेट भी स्टार्ट हुआ था, ये भी एक रीज़न है कि वो फाइव, उन्होंने फाइव उसका टाइम दिया था पीएम का, बट वो स्टार्ट नहीं किया उन्होंने फाइव पीएम पर, ठीक है। इस वजह से भी बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम आई, वो लिंक को ट्राई करते रहे करते रहे लेकिन वो हो नहीं पाया। तो उन्होंने सोचा हो नहीं रहा है, छोड़ो रहने दो ऐसे करके। और जब स्टार्ट हुआ उस टाइम पर वो लेट पहुँचे, वो जब उनको इन्फॉर्मेशन मिली इस चीज़ के बारे में तो तब तक टाइम जा चुका था। लेकिन वो अपने एक ईमानदारी से सीरियसली अपना करते रहे Quiz और उनके जो ट्वेंटी मिनट्स थे वो चले गए। और उन ट्वेंटी मिनट्स के जाने के बाद अपने आप ही Quiz क्या हुआ, वो इनवैलिड माना जाएगा, उन्होंने पहले ही लिखा था। तो इन सी चीज़ों के बारे में मैं सारी इन्फॉर्मेशन आज तुम्हें दूंगी कि क्या हुआ होगा और इसके लिए उन्होंने अपनी तरफ से क्या दिया है। हालांकि ये जो ईमेल आई है ये सभी को आई होगी, बट कुछ बच्चे अभी भी ऐसे हैं जो जिसने अपनी ईमेल नहीं पढ़ी होगी क्योंकि उनका ओपन नहीं हुआ होता है, ठीक है। तो उन बच्चों के लिए अगर किसी के पास आई है और वो पढ़ चुका है तो नो प्रॉब्लम, ठीक है, ये आपकी मर्जी, आप देखना चाहते हो या नहीं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बेटा मैं जैसे आज मॉर्निंग में उठी, मैंने देखा कि मेरे पास एक ईमेल आया हुआ था, ठीक है। तो उसमें क्या बताया था, आर्यभट्ट साइंस इन्फॉर्मेशन की तरफ से ही आया हुआ था, result of national quiz competition. जब मैंने ये देखा तो मैं भी खुश हो गई थी कि चलो कुछ इन्फॉर्मेशन आई है। तो बेटा इसमें क्या बताया गया कि जो Result है वो कब आएगा और मतलब कब आएगा, किसका आएगा, इस चीज़ के बारे में बताया। तो तुम्हें मैं सारा बताऊंगी और इसीलिए मैंने ये बनाई है क्योंकि बच्चों को इस चीज़ का पता नहीं है, हमें किसी को नहीं पता Result कब आएगा, ओके। तो ये क्या बोल रहे हैं बेटा, Dear participants, if you are getting an error that no longer accepting response, that means you have to not, you have not completed the quiz at a time. तो बेटा ये उनके लिए है लाइन जो बच्चों ने क्या किया, इसमें पार्टिसिपेट किया, रजिस्टर भी किया और फिर उसमें क्या किया, लॉगिन करके उसको प्ले करने की कोशिश भी की, लेकिन क्या हुआ उनके में लास्ट में ये आ रहा है no acceptance, no longer accepting response, ये वाली लाइन लिखी हुई आई है कुछ बच्चों के में। तो वो इसलिए आई है बेटा, इसी चीज़ का ये रीज़न दे रहे हैं। अब सबको अलग से मैसेज करके तो ये भी नहीं दे सकते, तो इन्होंने एक ईमेल बनाकर उसको फॉरवर्ड किया होगा सभी को, मतलब इन माई ओपिनियन, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा इन्होंने क्या कहा है कि sorry, one minute, sorry for that inconvenience but we told every early that 25 question should be answered in only 20 minute. मेरे लिए वीडियोस बनाती हूँ, पता नहीं अब ये तो मैं नहीं जानती, हो सकता है तुम देखते भी हो कंप्लीट, पर इनको बेटा कंप्लीट देखा करो। मैं इतनी मतलब कि 10-15 मिनट की वीडियो बनाती हूँ तो तुम सबकी हेल्प के लिए ही बनाती हूँ कि तुम्हें एक एक इन्फॉर्मेशन करेक्ट मिल जाए। लेकिन कुछ बच्चे जो नहीं देखते होंगे उनको ये प्रॉब्लम आ जाती है, कुछ ऐसे भी है जो देखने के बाद भी आ जाती है, वो तो एक अलग मैटर है। उन्हीं के लिए मैं ये प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए ये लेकर आई हूँ, ठीक है, वीडियो। लेकिन ट्राई किया करो, जो भी मैं वीडियोस बनाती हूँ मैं उतना ही कम से कम टाइम में कंप्लीट करने की कोशिश करती हूँ उसको, ताकि तुम्हें इन्फॉर्मेशन सारी मिल जाए और तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो। तो बेटा तुम उसको ना कंप्लीट देखने की कोशिश किया करो ताकि तुम्हें आगे जाकर कोई प्रॉब्लम ना हो। वो 5-10 मिनट की वीडियो को तुम नहीं देख के अपना पूरा Quiz को मतलब बेकार कर लेते हो या कुछ भी कह सकते हो, ठीक है। तो अब इन्होंने बेटा क्या बोला, and we strictly followed the rule. तो बेटा अब उन्होंने रूल बनाया था और मैंने इस पर मतलब कि एम्फेसिस भी किया था जब मैं तुम्हें बता रही थी वीडियो में कि बेटा 25 क्वेश्चंस तुम्हें 20 मिनट्स में ही कंप्लीट करने पड़ेंगे, तो इस बात का ध्यान रखना, मैंने ये भी बोला था उसमें, ठीक है। तो उसके लिए भी इन्होंने बोल दिया कि ये रूल था तो हमें उसको फॉलो करना था, जो जो बच्चे उस, अ, टाइम पीरियड में कंप्लीट नहीं कर पाए तो उनको उनका एक्सेप्ट नहीं हो पाया, तो उसके लिए ये अपोलोजाइज भी कर रहे हैं, but we can't add a timer on the Google form. और वो बेटा टाइमर ऐड नहीं कर सकते थे, गूगल फॉर्म था ये, तुम्हें दिख भी रहा था कि ये गूगल फॉर्म के वे में तुमने इसको सबमिट किया है। और ये अपना इनका शायद सेकंड टाइम है जब ये ऐसा ट्राई कर रहे हैं कुछ Online करने का, ठीक है। और कोई नहीं, सबसे बड़ी बात बेटा एक और बताना चाहूँगी कि तुम अगर तुमसे कोई कंप्लीट भी नहीं हो पाते तो तुम्हें निराश होने की जरूरत नहीं, तुम कुछ ना कुछ सीखते हो। आज तुम ये मेरे से क्या, मैं गारंटी देती हूँ इसके, अगर आज तुमसे कोई गलत भी चीज़ हो रही है ना Online सीख मतलब कुछ करते वक्त, खेलते वक्त, Quiz प्ले करते, तो बेटा उससे तुम कुछ सीख रहे हो। जो गलती नहीं करते उनको लाइफ में इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें सीख नहीं पाते, वो जो गलती करते वही अपनी लाइफ में कुछ अच्छा सीख के बड़ा कर पाते। ऐसे बहुत एग्जाम्पल मिल जाएंगे तुम सबको, ठीक है। तो निराश मत हो, जब तुम गलती कर रहे हो तो इसका मतलब ये सोच लो कि तुम कुछ ना कुछ सीख रहे हो और आगे बढ़ रहे हो। जो गलती नहीं करता उसे एहसास नहीं होता है, ओके। तो फिर don't be disappointed, you have learn many things. जो मैं बोल रही थी बेटा वही बोला इन्होंने कि डिसअपॉइंट नहीं होना है, तुमने कुछ ना कुछ सीखा ही है इससे। ये सोच कर देखो एक बार, तुमने कब शुरू किया था, जब तुमने शुरू किया था जब तुम्हें इसके बारे में कितना नॉलेज था और अब तुम्हें कितना नॉलेज है, ठीक है। About ISRO, mission Aditya, great Indian scientist vikramsarabhai as well as well as the value of the time management without paying any fees. तो बेटा ये बोल रहे हैं कि तुमने कुछ ना कुछ बेटा इससे सीखा ही है, जैसे कि आदित्य मिशन क्या है, और ये बात सच है, हमें बहुत कुछ चीज़ें पता चली है। Great Indian scientist vikramsarabhai के बारे में पता चला हमें, ठीक है। और अपना टाइम कैसे मैनेज करना है, हमें कोई भी अगर डिजिटल इवेंट्स है जिसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो हमें उसमें अपने आप को कितना केयरफुली मतलब कि इन्वॉल्व करना होगा, ठीक है। और पेशेंस भी रखना होगा और टाइम पर भी कंप्लीट करना होगा, okay. Our main objective was to popularise ISRO's mission. और बेटा इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था ये पहले भी बोल चुके थे, क्योंकि हमारे इंडिया का जो मिशन है बेटा उसके बारे में उसके इंडिया के सिटीजन्स को तो पता होना चाहिए, और ये अच्छी बात भी, प्राउड मोमेंट भी है हमारे लिए। तो उसको पॉपुलराइज करना था आदित्य मिशन को, not mainly organise a competition. और बेटा इन्होंने Competition जो ऑर्गेनाइज किया था वो इसीलिए किया था, मैंने पहले ही बताया था कि इनका ऑब्जेक्टिव क्या था कि आदित्य मिशन के बारे में सभी को बताना और जो इस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं तो उनके अंदर इस तरह की जिज्ञासा को क्रिएट करना ताकि वो भी अपनी लाइफ में कुछ ऐसा सीख सके, कर सके, ठीक है, और अपनी कंट्री के लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन कर सके। ओके, तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है बेटा। If you have tried well to participate, we appreciate your effort to learn about ISRO and Mission Aditya on this World Environment Day. और बेटा अगर आपने इसमें क्या ट्राई किया है, पार्टिसिपेट किया है, तो ये आपके क्या करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं एफर्ट्स को to learn about the ISRO and Aditya mission, जो कि बेटा डेफिनेटली अगर किसी ने इसमें सीरियसली पार्टिसिपेट किया है और बाई मिस्टेक वो नहीं किसी भी कारण से इसमें कंप्लीट मतलब कि पार्टिसिपेट कर पाया, फिर भी उसे बेटा उतना ही नॉलेज गेन हुआ है जितना कि एक कंप्लीट करने वाले को नॉलेज हुआ है। ये मैं गारंटी देती हूँ अगर किसी ने इसको सीरियसली किया होगा। ये तो सिर्फ एकमात्र गूगल फॉर्म सबमिट करने का था, लेकिन जो नॉलेज तुमने गेन कर लिया वो सबमिट पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखना। और यही तुम्हें बेटा एक तरीके का अपना बिहेवियर है, जो माइंडसेट है, लेकर अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है। ऐसे तो सिचुएशंस बहुत आएंगी, हर स्टेप पे आएंगी, लेकिन तुम्हें उससे आगे कैसे बढ़ना है वही है तुम्हारी एक तरीके से तुम्हारे नेचर में या पर्सनालिटी में जो चेंज आएगा उसी से आएगा कि तुम किसी भी सिचुएशन को किस तरीके से हैंडल करते हो। यही तुम्हारे अंदर बहुत बड़े बदलाव लेकर आएगा आगे। अभी तो तुम बच्चे हो, ठीक है, हो सकता है कोई बड़ा भी देख रहा हो तो, लेकिन ये बात बच्चों के लिए, बच्चों को गाइडेंस की ज़रूरत होती है। Announcement of the result of this competition will take more time due to huge number of participants submitted well. तो बेटा जो इसका Result का अनाउंसमेंट है, जो फाइनली तुम वेट कर रहे होंगे, जिसने फॉर्म सबमिट कर दिया होगा उन्होंने, उनका बेटा क्या है कि टाइम लगेगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने या पार्टिसिपेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो so let's wait for the result, any update of the result will update here only. और बेटा जो भी तुम्हें रिजल्ट्स मिलेगा वो इधर ही मिलेगा, या तो तुम्हें ईमेल के थ्रू मिल जाएगा, अगर किसी के पास नहीं जा पाता है किसी कारण से तो बेटा मैं भी कोशिश करूँगी उनको इन्फॉर्मेशन देने की। Okay, no need to tell call और ईमेल, और ये सब करने की आप सभी को ज़रूरत नहीं है। किसको? इनको, मतलब कि आर्यभट्ट साइंस इन्फॉर्मेशन को ईमेल वगैरह करने की या कॉल करने की नीड नहीं है। इसी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई थी बेटा। उम्मीद करती हूँ आप सभी को समझ आया होगा और निराश बिल्कुल नहीं होना। मैं दोबारा बोलूँगी, ये एक बेटा तुम्हारा एक पार्ट था जो तुम अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, उसके लिए एक स्टेप था आगे बढ़ने के लिए। अगर नहीं कर पाए तो कोई नहीं, दोबारा से ट्राई करो। तुम देखते होंगे बेटा अपने आसपास भी चींटी होती हैं, आप सब उसको कैसे करते हो, धकेल देते हो, फूंक मार के। कई बार तुमने किया होगा अपना, देखते जैसे तुम्हारे पास आ रही है, तुम बैठे हो, तुम सोचते हो हमारे पास ना उसको भगा दे, वो फिर से अगर उसको उस लक्ष्य पे जाना, उधर जाना, तो वो जाती है। पचास बार करोगे पचास बार जाएगी। तो बेटा ऐसे तुम्हें भी नहीं हारना है, तुम्हें भी अपना एक संकल्प रखना है, कॉन्फिडेंस अपने अंदर रखना है कि तुम कर सकते हो, ठीक है। आज नहीं तो कल, आज कुछ सीखा कल कुछ गलती नहीं करोगे आज से सीख के, अगर कल कुछ गलती होती है तो उससे सीख के आगे नहीं करोगे। तो ये एक सीखने का, लर्निंग की प्रोसेस है बेटा, लर्निंग है ये तुम्हारी, कुछ ना कुछ सीख ही रहे। Okay, तो बेटा इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती हूँ आप सभी की निराशा दूर करने में मैं कुछ ना कुछ आपकी मदद कर पाई होंगी। तो तब तक के लिए बेटा ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, और साथ ही अपनी हॉलीडेज़ को अच्छे से इंजॉय करो, निराशा के साथ नहीं। Okay, thank you.